एक्सप्लेनेशन पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। मूवी स्टार्ट होती है और हम एक वॉल्टर नाम के बच्चे को देखते हैं जो अपने रूम में तरह तरह के गैजेट्स बना रहा था। उसके गैजेट्स किसी प्रॉब्लम को रोकने के लिए थे, ना कि किसी को हर्ट करने के लिए। उसकी मॉम एक पुलिस ऑफिसर थी, लेकिन कभी भी वह अपने बेटे को यह सब करने के लिए मना नहीं करती थी। वाल्टर की मॉम के वायरलेस पर एक क्राइम अलर्ट आता है तो वह वाल्टर को बाय बोलकर जाने लगती हैं। तो वाल्टर उनसे कहता है कि उसे भी उनके साथ जाना है, क्योंकि उसका स्कूल में दिल नहीं लगता और वो वहां पर बहुत बोर होता है और सारे बच्चे उसे वियर्ड बुलाते हैं। वो कहती हैं कि वियर्ड होना कोई गलत बात नहीं और देखना कि एक दिन तुम्हारी यह इन्वेंशन लोगों की प्रोटेक्शन करेगी और इस टाइम वो सारे लोग तुम्हारे जैसा वियर्ड होने के ड्रीम्स देखेंगे। और वो उसे हग करके अपनी जॉब पर चली जाती हैं। अब चौदह साल के बाद का सीन दिखाया जाता है जहां हम Lance Sterling नाम के स्पाई मतलब की जासूस को देखते हैं जो अपने एक खास मिशन पर वहां पर आया होता है। किमोरा नाम के आदमी ने उनकी कंपनी के एक बहुत खास एडवांस ड्रोन को चुरा लिया था जो कि बहुत खतरनाक था। यह अपने टारगेट को हर हाल में हिट करता था और लेंस को इससे यह छीनकर वापस लाना था। लेंस देखता है कि किमोरा ये ड्रोन एक गलियन नाम के आदमी को देने वाला है जिसका एक हाथ रोबोटिक है। वो फौरन से उस पर अटैक करता है और किमोरा को मार के वहीं पर बेहोश कर देता है। अब वो जैसे ही किलियन पर अटैक करता है तो किलियन अपने रोबोटिक हैंड से उसे पकड़ लेता है और अपनी आंख से उसके चेहरे को स्कैन करने लगता है। लैंस किसी तरह से खुद को उससे छुड़ा लेता है, पर जब तक किलियन के बहुत सारे आदमी आ जाते हैं, लैंस अपनी पॉकेट से एक गैजेट निकालता है और उन पर चला देता है, जिससे एक ग्लो करने वाली किटी उन लोगों को दिखाई देती है, जिसे देखकर सारे लोग फ्रीज होकर उस किटी को देखने लगते हैं। लेंस अपने दूसरे गैजेट की मदद से ऊपर उड़कर किलियन से वो ड्रोन वाला ब्रीफ केस ले लेता है। अब वो ब्रीफ के लेकर अपने ऑफिस में आता है और सीधा अपने रूम में चला जाता है और मालूम करता है कि वह अनोखा गैजेट जिसमें से एक किटी निकलती है वो किसने बनाया है। वहीं हम वॉल्टर नाम के उस लड़के को देखते हैं जिसे हमने मूवी के स्टार्ट में देखा था और यह गैजेट उसी ने बनाया था। लेंस उस पर गुस्सा करता है कि तुम यह बकवास की गैजेट बनाना बंद करो जो किसी को नुकसान भी नहीं पहुंचा सकते, और उसे काम से निकाल देता है। वॉल्टर उसे बताता है कि वह एक इनविजिबल होने वाली टेक्निक पर काम कर रहा है, पर लेंस उसकी बातें नहीं सुनता और उसे फायर कर देता है। लेंस वहां की हेड मैस को ब्रीफ केस दे देता है, पर जब उसे खोला जाता है तो उसमें वो ड्रोन नहीं होता। तभी वहां इंटरनल अफेयर की एक एजेंट मर्सी वहां आती है और उन्हें एक वीडियो दिखाती है जिसमें लेंस को उस ड्रोन को चुराते हुए दिखाया जाता है। लेंस उन्हें बताता है कि यह वो नहीं है, यह जरूर उस रोबोटिक हैंड वाले किलियन का काम है, पर वो लेंस पर भरोसा नहीं करती और उसे कस्टडी में ले जाती है, पर लेंस वहां से भाग जाता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि किलियन ने होलोग्राम की मदद से लेंस के फेस का इस्तेमाल किया था और अब लेंस के पीछे पूरी एजेंसी पड़ी थी। अब उसे किलियन तक पहुंचने के लिए किमोरा के पास जाना होगा और वो सैटेलाइट की मदद से किमोरा के लोकेशन का पता करता है, पर उस तक पहुंचने के लिए उसे इनविजिबल होना पड़ेगा। इनविजिबल होने का सोचकर उसे वॉल्टर की याद आती है जो अपने घर में गायब होने वाले सीरम पर काम कर रहा था। उसके पास एक pigeon था जिसका एक पर वो अपने एक्सपेरिमेंट के लिए यूज करता है, जिस पर वह सीरम डालते ही गायब हो जाता है। उसका यह एक्सपेरिमेंट काम कर रहा था। तभी उसके पास लेंस आता है और उससे कहता है कि उसे गायब होने वाला गैजेट चाहिए और उसके हाथ से वो ग्लास लेकर पानी समझकर पी जाता है। वॉल्टर उसे बताता है कि उसने जो पिया है उसमें एक pigeon का डी एन ए मिला था और अब वो थोड़ी देर में एक pigeon बन जाएगा। लेंस को उसकी बात पर बिल्कुल भी यकीन नहीं आता, लेकिन थोड़ी देर के बाद वो खुद एक pigeon बन चुका था। वो वॉल्टर पर गुस्सा करने लगता है कि ये उसने क्या किया, वो जल्दी से उसे इंसान बनाए। वॉल्टर कहता है कि उसने अभी तक इसका एंटीडोट नहीं बनाया है, लेकिन बहुत जल्द वो इस पर काम करेगा। लेंस उसे कहता है कि उसके पास टाइम नहीं है और उसे बहुत जल्द किलियन को ढूंढना होगा। फिर वो उसे सब बता देता है कि एजेंसी के लोग उसके पीछे पड़े हैं। वॉल्टर उससे कहता है कि उसने पहले ही एजेंसी वालों को कॉल करके बता दिया है कि तुम यहाँ पर हो, पर वो pigeon होने की वजह से अपनी कार में बैठ नहीं पा रहा था। वो वॉल्टर से अपनी मदद करने को कहता है और वॉल्टर को अपने साथ अपनी कार में ले जाता है। एजेंसी वाले वहां पहुंच चुके होते हैं और वो उसका पीछा कर रहे थे, पर लेंस की कार में गैजेट फिट करके वो लोग उन्हें चकमा देकर वहां से चले जाते हैं। आगे दिखाया जाता है कि वॉल्टर और लेंस एक गैजेट के जरिए मैक्सिको जा रहे थे। वॉल्टर अपने एंटीडोट पर काम कर रहा था। वो लेंस को बताता है कि उसे बनने में तकरीबन अठारह घंटे लगेंगे। वो दोनों उस होटल में पहुंचते हैं जहां पर किमोरा छुपा हुआ था। वहां उसे कुछ और pigeon मिलते हैं जो शायद उसके फ्रेंड्स बनना चाह रहे थे। लेंस किमोरा के कमरे में जाता है और उससे पूछता है कि किलियन कहाँ है, और किमोरा देखता है कि वहां पर लेंस नहीं बल्कि एक pigeon है, लेकिन आवाज लेंस की आ रही है। वो उस pigeon को एक रोबोटिक डिवाइस समझता है और वो उसे मारने ही वाला था कि वॉल्टर अपने एक गैजेट से उसको पैरालाइज कर देता है और उसके ऊपर एक ट्रुथ सीरम डाल देता है, जिससे वो सब बताने लगता है कि किलियन वेनिस जा रहा है सारे एजेंट्स का डाटा बेस चुराने, ताकि वह सबको एक साथ खत्म कर सके। लेंस कैमरे में देखता है कि मर्सी उनका पीछा करते हुए वहां तक पहुंच चुकी है। वो किमोरा को उठाकर गेट के पास डाल देते हैं और उनके अंदर आने से पहले ही वो खिड़की के थ्रू वहां से भाग जाते हैं। वॉल्टर का एंटीडोट भी तैयार हो जाता है। वो लेंस का एक पर तोड़कर उसमें डालता है, लेकिन वो एक्सपेरिमेंट काम नहीं कर रहा था। वॉल्टर कहता है कि वो फिर से ट्राई करेगा। वॉल्टर उसे यकीन दिलाता है कि वो बहुत जल्द इसका एंटीडोट बना देगा। वो दोनों एक यार्ड लेकर वेनिस की तरफ निकल जाते हैं। वो एजेंसी के डेटा हॉल तक पहुंचते हैं, पर वहां मर्सी पहले से मौजूद थी और वो वॉल्टर से कहती है कि लेंस कहाँ है, जबकि लेंस वहीं होता है, लेकिन क्योंकि वो एक pigeon के रूप में था तो इसलिए मर्सी उसे पहचान नहीं पाती। तभी वहां के एक वर्ड में धमाका होता है। सभी लोग उस तरफ भागते हैं। लेंस और वॉल्टर भी ऊपर भागते हैं। वहां किलियन का रोबोट डेटाबेस चुराकर भाग रहा था, पर लेंस अपने दो pigeon की मदद से उसका पीछा करता है और वो डेटाबेस नीचे गिर जाता है। तो वॉल्टर आकर उसे पकड़ लेता है। वो लोग मिलकर किसी चीज से टकराकर उस ड्रोन को तोड़ देते हैं। वो लोग उसे लेकर खुश हो रहे थे, तभी किलियन उन पर अटैक करता है और वॉल्टर को वहीं गिरा देता है और अपने पैर से दबाकर उसे मारने ही वाला था। तभी वॉल्टर अपनी पॉकेट से कुछ ब्रेड के टुकड़े निकालकर किलियन पर उछाल देता है, जिस पर वहां पर बैठे सारे pigeon किलियन पर अटैक कर देते हैं और इसी का फायदा उठाते हुए वो लोग वहां से भाग जाते हैं। मर्सी वहां किलियन को पकड़ने वाली थी तो वो लेंस का फेस लगा लेता है, लेकिन इस बार मर्सी उसका रोबोटिक हैंड देख लेती है और समझ जाती है कि यह लेंस नहीं हो सकता। लेंस और वॉल्टर एक सबमरीन से जा रहे थे और लेंस ये सोचकर बहुत ज्यादा परेशान था कि किलियन अपने साथ उस डाटाबेस को ले जा चुका है और उसके हजारों एजेंट की जान खतरे में थी। पर वॉल्टर उसे बताता है कि उसने किलियन पर एक चिप लगा दी थी और वो अब वो उसकी लोकेशन मालूम कर सकते हैं। लेंस खुशी के मारे वॉल्टर को गले लगा लेता है। तब वॉल्टर देखता है कि लेंस ने एक एक दिया है। तभी वॉल्टर को पता चलता है कि लेंस एक फीमेल pigeon है और उसने अपने एंटीडोट में मेल डी एन ए का इस्तेमाल किया था, इसलिए उसने काम नहीं किया। वो उसे फौरन वो एक लेकर उसका एंटीडोट बनाने लगता है और उस एंटीडोट को पीते ही लेंस फिर से इंसान बन जाता है। वो दोनों अब किलियन को रोकने के लिए उसके ठिकाने की तरफ बढ़ते हैं, पर वहां पहुंचते ही लेंस वॉल्टर को बेहोश करके उसे वापस भेज देता है, क्योंकि वो उसे कोई नुकसान नहीं होने देना चाहता था। लेंस छुपता हुआ किलियन के अड्डे पर पहुंचता है। वहां उसका एक ड्रोन उस पर हमला कर देता है, पर वो उसे तोड़कर किलियन के सामने फेंक देता है। किलियन हंसता है और कहता है कि तुम्हें क्या लगता है कि वो इतने सारे लोगों को मारने के लिए एक ड्रोन का इस्तेमाल करेगा। उसके पास वैसे हजारों ड्रोन थे। वो लेंस को एक इलेक्ट्रिक शॉक देकर पकड़ लेता है और वो लेंस से कहता है कि वो आज जो कुछ भी है उसी की वजह से है, क्योंकि उसकी एजेंसी के एक ड्रोन हमले में उसने अपनी पूरी फैमिली को खो दिया और वो उन सब से उसका बदला लेगा। वो किसी को भी जिंदा नहीं छोड़ेगा जो उनसे जुड़े हुए हैं। तभी किलियन अपने कंप्यूटर में देखता है कि कोई चीज उनकी तरफ आ रही है। ये वॉल्टर ही था जो वापस आ रहा था। वो उसके लिए ड्रोन भेजता है अटैक करने के लिए, जिसे देखकर लेंस की आंखों में आंसू आ जाते हैं। मिसेस जंक्स सारी एजेंसी के लोगों को एक जगह रखकर सेव करने की कोशिश कर रही थी। कुछ देर के बाद लेंस देखता है कि उसके पास वॉल्टर और दो pigeon आए हैं। वॉल्टर अपने गैजेट की मदद से बचने में कामयाब हो गया था। वॉल्टर ने मर्सी को भी वहां बुला लिया था। वो तीनों मिलकर उन सब ड्रोन से लड़न लगते हैं। मर्सी भी उनके साथ ही लड़ रही थी। तब तक वॉल्टर किलियन के रोबोटिक हैंड को हैक करने की कोशिश करता है। इधर किलियन के सारे रोबोट एजेंसी पर हमला कर देते हैं और वो उसे तोड़कर कुछ देर में ही अंदर आने वाले थे। वॉल्टर लैंस और मर्सी को अपना बनाया हुआ एक गैजेट देता है जिससे किसी को कोई नुकसान नहीं होता, बल्कि वो सिर्फ उसके अटैक्स को रोकते थे। किलियन वॉल्टर को देख लेता है और वो उसे ड्रोन की मदद से उड़ाता हुआ बहुत ऊपर की तरफ ले जाता है। वॉल्टर ने अब पूरी तरह से उसके रोबोटिक हैंड को हैक कर लिया था। उसके एक बटन को दबाते ही वो उसके सारे ड्रोन्स को डिसेबल कर सकता था। पर किलियन उससे कहता है अगर उसने ड्रोन को डिसेबल किया तो उसके साथ वो भी मारा जाएगा। पर वॉल्टर उस पर अपना एक गैजेट लगा देता है और वह अपनी जान की परवाह किए बगैर उस बटन को दबाकर सारे ड्रोन जो डिप्लॉय पर अटैक करने वाले थे बंद होकर वहीं पर गिर जाते हैं। वॉल्टर नीचे गिरने लगता है तो लैंस वहां पर वो सीरम देखता है और वो उसे पीकर वापस से pigeon बन जाता है और अपने बाकी pigeon फ्रेंड के साथ मिलकर वो वॉल्टर को नीचे गिरने से बचा लेता है। किलियन भी वॉल्टर के गैजेट की मदद से मरने से बच गया था। एजेंसी की हेड जंक्शन वॉल्टर को एक नई टीम को लीड करने को कहती है, जहां वह अपने तरीके से काम करेगा और जिसमें किसी को कोई नुकसान नहीं होगा। और इस अमेजिंग मूवी का यहीं पर एंड हो जाता। तो गाइस आपको ये मूवी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एंड thanks for watching.